24 अक्टूबर 16 संतावन को छत्रपती सिवाजी महराज के आदेश पर सोन्देव ने जब कल्यान की किले पर गहराबंदी की और उसको जीत लिया उश्रा में अरंग जेब के बहन अभुत पुर्व सुंद्री थी उसको किले में कैद कर लिया गया और बाद में सैनिकों ने छत चत्रपती सिवाजी महराज के सामने पेश किया तो बहुत ही गुस्से में चत्रपती सिवाजी महराज ने कहा यह तुम्हारी पहली और आखरी गलती है अगर इसके बाद ऐशा अपमानित करने का कार्ज किसी भी जातिया धर्म के साथ किया गया तो इसकी सजा क्या होगी त ठाकर महल भेजवा दिया गया क्योंकि छत्रपति सिवा जी महराज की भूमिका थी कि महिलाओं की गरिमा हमेशा बनाए रखनी चाहिए चाहे वह किसी भी जातिया धर्म का क्यों न हो अगर किसी दुस्मन की पत्नी भी लराई में फंस जाती तो उसे किसी भी परकार की परिश की लकीर होते थे